Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम लोग general knowledge से कुछ क्वेश्चन देख लेंगे और ये डेज के ऊपर है, मतलब जो कुछ इम्पॉर्टेंट डेट पूरे साल में महीने में जो इम्पॉर्टेंट डेट आते हैं, तो यहाँ से क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन आपको मिल ही जाएंगे। तो आपका ये समझिए कि ये इम्पॉर्टेंट वीडियो है। देखिए कुछ और डेट जो यहाँ से नहीं हो पाएंगी, छूट जाएंगी कुछ डेट, वो मैं वीडियो की लिंक या फिर वीडियो का मैं टेलीग्राम पे और व्हाट्सअप ग्रुप पे मैं प्रोवाइड कर देता हूँ स्क्रीनशॉट लेके कि वो वीडियो आप ज़रूर जाके देख लेंगे। तो वो डेली का डेली मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ और ज़्यादातर स्टूडेंट तो कंप्लीट कर रहे हैं। और देखिए वीडियो को अगर आप पुरानी वीडियो देखा करिए तो उस पर जो उसमें जो क्वेश्चन पूछी जाती हैं उस क्वेश्चन का ज़रूर क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करें या फिर वीडियो देखें पुरानी वीडियो तो उसमें कमेंट ज़रूर करें और हंड्रेड परसेंट करें। अगर देखिए तो चलिए कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट देखते हैं। और देखिए ये जनवरी से है, तो जो भी स्टूडेंट बीएससी नर्सिंग की तैयारी कर रहे हैं या फिर पैरामेडिकल की तैयारी कर रहे हैं और दो हज़ार चौबीस में उनको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना है दो हज़ार चौबीस में, तो देखिए वहाँ पे इसी चैनल पे आप पूरा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपका जीके हो गया, जनरल general knowledge हो गया, फिर इंग्लिश हो गई और फिर उसके बाद आपका हो गया physics, chemistry, nursing aptitude total कराई जा रही है प्रिपरेशन। काफ़ी वीडियो लगभग सोलह सत्रह सौ वीडियो अपलोड है, तो जाके स्टूडेंट आप प्लेलिस्ट वाइज वीडियो रिवाइज करें। देखिए कुछ शानदार क्वेश्चन कर लेते हैं जीके में जो कि मज़ा आ जाएगा। ये सभी बेस्ट क्वेश्चन है, सबसे अच्छे क्वेश्चन है और एंट्रेंस एग्जाम में आने के चांस इन सभी क्वेश्चन की ज़्यादा प्रियोरिटी है। ये सभी सिलेक्टेड क्वेश्चन है। देखिए जो भी स्टूडेंट के पास या physics, chemistry, biology, nursing aptitude, GK कुछ भी हो जो आपका एंट्रेंस एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, आपके पास क्वेश्चन अगर अच्छे हैं, अगर वो इंग्लिश में है तो बेस्ट है, इंग्लिश हिंदी में है तब भी बेस्ट है, तो आप ज़रूर हमारे पास सेंड करें और काफ़ी स्टूडेंट की उससे हेल्प हो पाएगी और मेरे ज़रिए से उसको अच्छे से एक्सप्लेन की जाएगी। और अगर आपके पास वो क्वेश्चन है तो ये भी आइडिया लग जाएगा कि आप जो पढ़ रहे हैं वो सभी बेस्ट क्वेश्चन है कि नहीं। तो सभी स्टूडेंट प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सभी मेरे पास सेंड करें। मेरी सिर्फ जिम्मेदारी नहीं है कि आप लोग का सिलेक्शन हो जाए, आपकी भी जिम्मेदारी बनती है। तो ऐसा ना सोचें कि मेरे ऊपर ही निर्भर रहें और हंड्रेड परसेंट मेरे ऊपर डिपेंड हो जाएं कि अब मैं सभी कराऊंगा, आपका एग्ज़ाम मैं ही देने जाऊंगा, ऐसा कुछ होने वाला है नहीं। आप भी हेल्प करें एक दूसरे की, क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा सेंड करें ताकि मेरी कुछ हेल्प हो सके, मेरी भी हो सके, क्योंकि मेरे पास समय है नहीं। तो पीडीएफ जनरेट करना, क्वेश्चन को सेलेक्ट करना आसान चीज़ें नहीं होती हैं, चार पाँच घंटे लग जाते हैं एक वीडियो बनाने में। कहने में आसान है, करने में कुछ कर नहीं पाओगे अगर करने की बातें आएंगी। जो स्टूडेंट बार बार कमेंट करते हैं सर ये वीडियो कराइए वो वीडियो कराइए, तो आप भी कुछ हेल्प करने की कोशिश करें दूसरे की। तो चलिए नेक्स्ट भी ये हम लोग अच्छे अच्छे क्वेश्चन करते हैं। देखिए, in which country was the eighth edition of the ICC women's twenty world cup held in 2023। 2023 में कौन सी country eighth edition ICC women's जो वर्ल्ड कप होगा हेल्ड कहाँ पे है? तो 2023 में आईसीसी महिला ट्वेंटी विश्व कप का आठवां संस्करण किस देश में शुरू हुआ है? तो ये देखिए ये साउथ अफ्रीका में है, इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। ऐसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो world cup women's world cup 2023 का होने होगा हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? तो साउथ अफ्रीका में। नेक्स्ट में देखिए यहाँ पे the national game of Bhutan. देखिए भूटान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो भूटान का बास्केटबॉल, बैडमिंटन, फुटबॉल और यहाँ देखिए तीरंदाजी दिया गया है, आर्चरी। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। भूटान का राष्ट्रीय खेल जो है तीरंदाजी, तीर को मारना, बाण से तीर को मारना, तीरंदाजी उसी को बोलते हैं। दी टर्म ये देखिए डकवर्थ, डकवर्थ लुइस, ये देखिए Duckworth Lewis is associated with which sport. जो खेल खेला जाता है डकवर्थ लुइस, उसमें एक रूल रेगुलेशन लगाया जाता है। तो शब्द किस खेल से संबंधित है? तो अगर आप आईपीएल मैच देखते होंगे, क्रिकेट देखते होंगे, तो आईपीएल अभी 2023 में ही ये डकवर्थ लुइस लगा के मेरी टीम, मतलब मेरी जो फेवरेट टीम है आई कौन सी, सीएसके, चेन्नई सुपर किंग्स, तो वो जीती थी। इसमें डकवर्थ लुइस जो लगाया जाता है, डकवर्थ लुइस नेम, ये जब बारिश वारिश हो जाती है, कोई घटना हो जाती है, तो ज़्यादातर ये बारिश में लगाई जाती है। जब मान लीजिए क्रिकेट शुरू हो रहा है और बीच में बारिश हो गई तो डकवर्थ लुइस नियम लगा के कुछ ओवर को कम करके फिर खिलाया जाता है। मान लीजिए फिर बारिश हो रही तो डकवर्थ लुइस लगा के मैच को एक तरफ जिताया भी जाता है, जिसका स्कोर बेस्ट रहता है, परफॉर्मेंस बेस्ट रहते हैं, तो ये क्रिकेट में लगाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट लगाएंगे कि डकवर्थ लुइस जो ये नियम है ये किस खेल से संबंधित है, तो क्रिकेट से। नेक्स्ट में चलिए ये देखिए Tiger Wood is associated with. अब देखिए टाइगर वुड, टाइगर वुड्स से संबंधित है, तो टाइगर वुड्स किससे रिलेटेड है? ये देखिए फार्मूला, फार्मूला एंड रेसिंग से, रेसिंग से नहीं, ना ही टेनिस खिलाड़ी से, ना ही बाण लगाना, ये गोल्फ से संबंधित है। टाइगर वुड्स गोल्फ से संबंधित है ये वर्ड। नेक्स्ट में देखिए हल्दी घाटी का युद्ध किन किन राजा के माध्यम मध्य हुआ था? ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था, वार हुआ था, वो किन किन राजा के बीच हुआ था। तो ये देखिए अक-, अकबर और राणा सांगा, अकबर और महाराणा प्रताप, तो ये ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अकबर और महाराणा प्रताप के बीच ये युद्ध हुआ था। हल्दी घाटी के युद्ध में बाबर के मुख्य सेनापति कौन थे? ये देखिए भाई, हल्दी घाटी के हल्दी घाटी में जो युद्ध हुआ था, बाबर के मुख्य सेनापति कौन थे? तो मान सिंह थे। तो ये देखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, इसीलिए इस क्वेश्चन को सिलेक्ट किया गया है। नेक्स्ट में देखिए, अब यही अगर समय होता तो इसको इंग्लिश में कन्वर्ट किया जाता, फिर उसके बाद इंग्लिश में क्वेश्चन लाए जाते हैं। तो भाई साहब समय नहीं है, अगर आपके पास समय है तो आप समय दीजिए, क्वेश्चन सेलेक्ट करिए, मेरे पास सेंड करिए। नेक्स्ट में देखिए, मुग़ल काल का सबसे बड़ा मकबरा किस, किसका मकबरा है? तो मुग़ल काल का सबसे बड़ा मकबरा जो है किसका मकबरा है? वो हुमायूं का मकबरा है। देखिएगा, ये सभी हिस्ट्री से क्वेश्चन है, हिस्ट्री से एक दो क्वेश्चन आएंगे तो ये क्वेश्चन आप देख लीजिएगा। मुगल, मुग़ल काल का सबसे बड़ा मकबरा, सबसे बड़ा मकबरा किसका मकबरा है? तो हुमायूं का मकबरा है। नेक्स्ट में चलिए, ये देखिए, the primary level of child social, socialization is. Primary level of child, जो चाइल्ड का प्राइमरी लेवल सोशलाइजेशन क्या कहलाता है? फैमिली कहलाता है, स्कूल या प्लेग्राउंड या कम्युनिटी, तो ये कहलाता है फैमिली कहलाता है। तो primary level of child, primary level of child का सोशलाइजेशन कराना फैमिली कहलाता है। नेक्स्ट में देखिए, early marriage, early marriage of girl, अगर लड़की की शादी ईयरली कर दी जा रही है, जल्दी कर दी जा रही है, तो ये क्या करता है? ये वोमेंस एम्पावरमेंट को बढ़ा, बढ़ावा करता है, या फिर लार्ज फैमिली का बढ़ावा करता है, या फिर गुड सोशल स्टेटस का, या हेल्दी मदर्स एंड फैमिली का। तो ये लार्ज फैमिली का बढ़ावा करता है, मतलब इम्प्रूव करता है। ईयरली मैरिज, जल्दी शादी हो जाएगी तो बच्चे ज़्यादा पैदा होंगे, तो लार्ज फैमिलीज़ के लिए ये लीड्स करती है, इसको बढ़ावा देती है। नेक्स्ट में देखिए, all are part of light microscope. Microscope आप देखे होंगे तो नहीं देखे होंगे तो देख लेंगे नेट पे, नहीं देखे होंगे तो मेरी वीडियो है, मैं जस्ट मेरी ड्यूटी लगी थी तो वहाँ पोस्टिंग में। तो ये कह रहा है कि ऑल पार्ट लाइट माइक्रोस्कोप के सभी पार्ट हैं, एक्सेप्ट मीन्स किसको छोड़ के, तो एक्सेप्ट, एक्सेप्शन, एक्सेप्ट वाला क्वेश्चन आता ही है, एक दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे एग्जाम में, तो एक्सेप्ट ध्यान में रखिएगा। All part of light microscope, तो देखिए कौन से लाइट माइक्रोस्कोप में कौन सा पार्ट नहीं है, तो लाइट माइक्रोस्कोप में तो कंडेंसर होता ही है। अब देखिए आई पीसेस भी होती हैं जहाँ से देखा जाता है आंखों के अंदर। फिर देखिए स्लाइड विथ कवर स्लिप, यही नहीं होता है, और ये ऑब्जेक्टिव लेंस तो होते ही हैं, तो ये तीनों होते हैं माइक्रोस्कोप में, ये नहीं होता है, तो ये ऑप्शन नंबर ये आपका करेक्ट हो जाएगा, slide with cover slip. Next में देखिए, next question, who is considered as the father of sociology, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो इस क्वेश्चन को इसलिए मैं सेलेक्ट किया हूँ। Who is considered father of sociology कौन है? तो सोशियोलॉजी आप जब Nursing करेंगे ना तो सोशियोलॉजी एक बुक पढ़ाई जाती है, एक सब्जेक्ट ही सोशियोलॉजी पढ़ाया जाता है। तो सोशियोलॉजी कंसीडर, सोशियोलॉजी जैसे ही आप सोशियोलॉजी की सुने तैसे आपको अगस्त कमेटी एक साइंटिस्ट थे सोशियोलॉजिस्ट। तो ये अगस्त कमेटी आपको पता होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। Human skeleton is made up of total bone. Human skeleton जो ह्यूमन की जो ढांचा बना होता है, हड्डी होती है, बोन्स होती है, उसमें पूछा जा रहा है कितने टोटल बोन होते हैं। तो देखिए 201, 206, 198, दो, 105। तो आप तो लगा ही देंगे 206 बोन होती हैं टोटल, तो 206 हड्डियाँ होती हैं। तो हम लोग इतना क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं और फिर कराते रहेंगे। क्वेश्चन की तो भरमार है भाई, लाखों क्वेश्चन है। जाइए physics, chemistry, biology, nursing, aptitude, GK daily target दिया जा रहा है। आपका व्हाट्सएप ज्वाइन करिए, टेलीग्राम ज्वाइन करिए, टेलीग्राम ज्वाइन करिए। जो गर्ल्स हैं वो टेलीग्राम ही ज्वाइन करें, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट जो हैं वो आ, कुछ हरकतें करते हैं व्हाट्सएप ग्रुप में। तो चलिए देखिए, और एक चीज़ मैं बता दे रहा हूँ, अभी फ्रॉड चल रहा है थोड़ा सा। काफ़ी स्टूडेंट मेरे नाम से, अगर आपके पास मेरे नाम से कोई नंबर, कोई पैसा मांगता है तो हाँ, मेरी आईडी अभी हैक हुई थी इंस्टाग्राम पे, जो कि फॉलोअर्स नहीं है, आप काफ़ी स्टूडेंट उस पर नहीं होंगे, तब भी कोई हैक करके पैसा मांग रहा था। तो आप ही लोग मेरे पास कॉल किए थे, मेरे फ्रेंड भी काफ़ी कॉल किए थे। तो अगर मेरे नाम से, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि अगर मेरे नाम से, मेरे नाम से या मेरे चैनल के नाम से कोई भी कभी भी भविष्य में, अगर भविष्य में क्या जब मांगेगा तो मैं यूट्यूब पे वीडियो डाल दूंगा। ऐसे कोई पैसे मांगता है कि दस रुपये दे दीजिए, मैं आपको एक, पिछली बार काफ़ी ऐसे हुआ था, पिछली बार 2023 में लास्ट में काफ़ी स्टूडेंट मेरे नाम से पीडीएफ दस दस बीस बीस रुपए में बेचे थे। तो मैं, मेरे अकॉर्डिंग ये सभी कभी ये चीज़ें नहीं की जाती हैं कि दस रुपये लिए जाएंगे, बीस रुपये लिए जाएंगे। कभी भी भविष्य में लिए जाएंगे तो वीडियो के माध्यम से आपको सूचित किया जाएगा। तो कभी भी किसी को, मेरा ही नहीं यार, किसी को फालतू को, मान लीजिए ऑनलाइन कोई आपका इंस्टाग्राम पे, कोई इंस्टाग्राम पे आपका मैसेज करके मांग रहा है कि मैं उनका फ्रेंड बोल रहा हूँ या फिर मैं बोल रहा हूँ आप मुझे पैसे दे दीजिए, तो आप पहले अपने फ्रेंड से कंफर्म करें तब पैसा दें। तो उसी हिसाब से अगर मेरे नाम से, मेरे चैनल के नाम से कभी भी कोई पैसा मांगता है तो एक बार मुझसे आप सूचना ज़रूर लें, मुझसे कंफर्म करें, तभी आप उसका पैसा ज़रूर दें, अन्यथा कभी ना दें। और जब ऐसे सिचुएशन आएगा तो मैं आपको बता दूंगा यार, और पैसे वैसे की कमी नहीं है, बस आपका सिलेक्शन होना चाहिए। हाँ, थोड़ा मोड़ा तो सबको पैसे की आवश्यकता है ना, आपको भी, तो सिलेक्शन लीजिए फिर पैसा कमाइए। तो अभी चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। ये जनवरी इंपॉर्टेंट डेट हम लोग देख रहे हैं। देखिए जैसे 9 जनवरी, 9 जनवरी को आपका प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है तो ये इंपॉर्टेंट है भी। नेक्स्ट में देखिए 10 जनवरी को क्या मनाया जाता है, वर्ल्ड हिंदी डे मनाया जाता है, तो ये आप एक बार देख लेंगे। देखिए ये ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है कि हर एक वर्ड को आप याद कर रहे हैं। ये चीज़ होता है कि एक बार अगर आप ये सब चीज़ें पढ़े रहेंगे ना तो आपका जब आप क्वेश्चन आएगा तो आप सॉल्व कर पाएंगे, तो एक दो बार आप कर लेंगे, आपका आइडिया लग जाएगा।
जैसे देखिए 12 जनवरी को क्या मनाया जाता है, नेशनल यूथ डे मनाया जाता है। नेक्स्ट में देखिए 15 जनवरी, 15 जनवरी को आर्मी डे मनाया जाता है। इंडिया में जो आर्मी डे मनाया जाता है वो 15 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट में देखिए ट्वेंटी थर्ड जनवरी, ट्वेंटी थर्ड तेईस जनवरी को क्या मनाया जाता है, ये देखिए Netaji Subhash Chandra birth anniversary anniversary मनाया जाता है। 22 जनवरी को क्या मनाया जाता है वो भी आप कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। 22 जनवरी को भी एक बढ़िया दिवस मनाया जाता है, अभी लेटेस्ट हुआ था तो वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और 23 जनवरी को ये आप देख लेंगे नेताजी सुभाष चंद्र बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है। नेक्स्ट में देखिए 25 जनवरी को क्या मनाया जाता है, नेशनल वेक्टर्स डे मनाया जाता है। नेशनल, नेशनल वेक्टर नहीं, वोटर्स डे मनाया जाता है, नेशनल वोटर्स डे, तो ये मनाया जाता है 25 जनवरी को। 26 जनवरी को रिपब्लिक डे होता ही है, 26 जनवरी तो ये तो सबको पता ही है। और फिर उसके बाद 13 जनवरी को मनाया जाता है वर्ल्ड लिप्रोसी डे, जो कुष्ठ रोग होता है उसका डे भी मनाया जाता है। अब कोई भी बीमारी का दिन क्यों मनाया जाता है, उस दिन जागरूक किया जाता है, अ, सभी को कि वो उससे कैसे बचें, तो ये वर्ल्ड लिप्रोसी डे मनाया जाता है कब, थर्टीन तीस जनवरी को। फिर उसके बाद फरवरी में आ जाएंगे, 4 फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। 11 को क्या मनाया जाता है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, अ, डेथ एनिवर्सरी मनाया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ग्यारह, अ, ग्यारह फरवरी को मनाया जाता है। 14 फरवरी को वैलेंटाइन डे मनाया जाता है, सभी को याद है। अभी देखिए अभी, अ, आज डेट कितनी है, 12 आने ही वाला है, तो वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। और उसी दिन कुछ और हुआ था वो भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। देखिए 20 जनवरी को, 20 फरवरी को वर्ल्ड सोशल जस्टिस डे मनाया जाता है। 21 फरवरी को world mother language day important है, ये देख लीजिएगा। और 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे मनाया जाता है, ये भी इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट में देखिए मार्च में आइए, थर्ड मार्च को क्या मनाया जाता है, थर्ड मार्च को world, world wild life day मनाया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। आठ, अगर बात करें कि 8 मार्च को, 8 मार्च को क्या मनाया जाता है, तो 8 मार्च को मनाया जाता है इंटरनेशनल वुमेन्स डे, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी इंपॉर्टेंट में रखिए। नेक्स्ट में देखिए, अ, फिफ्टीन, फिफ्टीन मार्च को, 15 मार्च को क्या मनाया जाता है, तो 15 मार्च को, अ, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे मनाया जाता है। और 24 मार्च को वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे मनाया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट में देखिए अप्रैल में आएंगे, अप्रैल में सेवन्थ अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट में अगर अप्रैल में बात करेंगे तो अप्रैल में 22 अप्रैल को अर्थ डे मनाया जाता है, ये भी आप याद करिए। फिर उसके बाद बाई पच्चीस अप्रैल को देखेंगे वर्ल्ड मलेरिया डे, ये भी इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट में बात करेंगे कि अप्रैल में, अप्रैल में देखिए, अप्रैल में ये चीज़ें अभी हम लोग क्या कर रहे थे, ये भी अप्रैल ही कर रहे थे, तो अप्रैल में ये सब चीज़ें हो गई हैं। अप्रैल अप्रैल के बाद मई आइए, मई में देखिए फर्स्ट मई को क्या मनाया जाता है, ये देखिए इंटरनेशनल वर्कर्स डे मनाए जाते हैं। थर्ड मई में इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम डे मनाया जाता है। सेवन्थ अप्रैल को, सेवन्थ मई को, अप्रैल नहीं मई की बात कर रहे हैं, सेवन्थ मई को मनाया जाता है वर्ल्ड अस्थमा डे, ये भी आप पढ़ सकते हैं। वर्ल्ड, हाँ ये इंपॉर्टेंट है, आठ, आठ मई को मनाया जाता है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे मनाया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। और बारह मई को तो सभी को पता ही है इंटरनेशनल नर्स डे मनाया जाता है। तो Nursing एप्टीट्यूड में मैंने तो लगभग बीस तीस बार ये चीज़ें वो तो एक्सप्लेन की है, Nursing से रिलेटेड कोई कॉन्सेप्ट छोड़ा ही नहीं है। तो Nursing एप्टीट्यूड में जाएंगे, पंद्रह सोलह सत्रह वीडियो पूरी कराई है एकदम। Nursing एप्टीट्यूड में कोई भी चालीस में चालीस क्वेश्चन सही करना है भाई सभी को। नेक्स्ट में देखिए थर्टी वन, थर्टी वन मई की बात किया जाए तो वर्ल्ड नो टोबैको डे मनाया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लीजिएगा। जून में बात किया जाए कि फर्स्ट जून को क्या मनाया जाता है, तो फर्स्ट जून को वर्ल्ड मिल्क डे मनाया जाता है। फाइव जून का बात किया जाए तो वर्ल्ड, ये भी इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब मनाया जाता है, तो फिफ्थ जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट में देखेंगे, नेक्स्ट में चौदह आप अगर जून की बात किया जाए तो चौदह जून को वर्ल्ड ब्लड डोनर डे मनाया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और बीस जून को बात किया जाए तो वर्ल्ड रिफ्यूज डे मनाया जाता है। और इक्कीस जून का इंटरनेशनल डे ऑफ योगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, इक्कीस जून वाला। फिर जुलाई में आएंगे, जुलाई में देखिए, जुलाई में फर्स्ट जुलाई को क्या मनाया जाता है, डॉक्टर्स डे या फिर जीएसटी डे, ये भी इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। और ग्यारह जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, ये भी इंपॉर्टेंट है, ग्यारह जुलाई को। नेक्स्ट में अट्ठाईस जुलाई को वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे, ये भी इंपॉर्टेंट है। और उनतीस जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये देख लीजिएगा। जुलाई के बाद अगस्त, अगस्त में छः अगस्त को हिरोशिमा डे मनाया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और सेवन्थ अगस्त को क्या मनाया जाता है, ये देखिए नीरज चोपड़ा जो जेवलिन डेथ, इसी को मनाया जाए, जेवलिन भाला जो फेंके थे ना नीरज चोपड़ा, तो उसका डे मनाया जाने लगा सेवन्थ अगस्त को, कितना, सात अगस्त को। फिर बारह अगस्त की बात किया जाए तो इंटरनेशनल यूथ डे मनाया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। नेक्स्ट में ये देखिए, अगर बात करेंगे पन-, अगस्त की तो पंद्रह अगस्त को पता ही है इंडिपेंडेंस डे मनाया जाता है इंडिया में। और बीस अगस्त की बात करेंगे तो ये देखिए, ये क्या है, अ, ये देखिए सद्भावना दिवस मनाया जाता है, जिसको राजीव गांधी दिवस भी उसी दिन मनाया जाता है। तो सद्भावना दिवस ये भी इम्पोर्टेंट है, बीस अगस्त को मनाया जाता है। अगर बात करेंगे कि तेईस अगस्त, तेईस अगस्त को नेशनल स्पेस डे मनाया जाता है, ये भी इम्पोर्टेंट है, इसको देख लीजिएगा। फिर बात करेंगे कि उनतीस अगस्त को क्या मनाया जाता है, तो उनतीस अगस्त को नेशनल स्पोर्ट डे मनाया जाता है। और नेशनल स्पोर्ट डे में मेजर ध्यानचंद बर्थ एनिवर्सरी भी मनाया जाता है। ध्यानचंद स्टेडियम काफ़ी स्टेडियम है, अगर स्टेडियम में नहीं रहता तो एक वहाँ का एक डिपार्ट बना दिया जाता है ध्यानचंद के नाम से।
तो नेशनल स्पोर्ट डे इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट में देखिए सितंबर में आएंगे तो सितंबर में फाइव सितंबर को टीचर्स डे मनाया जाता है, एट सितंबर को मनाया जाता है इंटरनेशनल लिटरेसी डे मनाया जाता है, ये भी इम्पॉर्टेंट है। और ग्यारह सितंबर को बात करेंगे तो डेथ एनिवर्सरी सरी के क्या सुब्रमण्यम भारती, ये हटाइए। फिर उसके बाद आएंगे सितंबर में बात करेंगे कि चौदह सितंबर को तो हिंदी डे, ये भी इम्पॉर्टेंट है। और सितंबर सत्रह सितंबर को सोशल जस्टिस डे, सत्ताईस सितंबर को वर्ल्ड टूरिज्म डे और उनतीस सितंबर को वर्ल्ड हार्ट डे मनाया जाता है। ये एक ये आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट में अक्टूबर में आएंगे, सेकेंड अक्टूबर को क्या मनाया जाता है तो नॉन वायलेंस डे या फिर गांधी जयंती, ये इंपॉर्टेंट है, सभी को पता भी है, कभी क्वेश्चन गलत भी नहीं करते हैं ऐसे क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा। और ये क्वेश्चन आने वाला है कि गांधी जयंती कब मनाई जाती है तो सेकेंड अक्टूबर को। और थर्ड अक्टूबर का बात किया जाए तो वर्ल्ड एनिमल डे, ये भी इंपॉर्टेंट है। और फाइव अक्टूबर को नेशनल डॉल्फिन डे, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट में आठ अक्टूबर को बात किया जाए तो एयरफोर्स डे मनाया जाता है। नेक्स्ट में बात किया जाए तो अभी अक्टूबर की बात चली रही है, अक्टूबर चौदह अक्टूबर को मनाया जाता है वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे, पंद्रह अक्टूबर को world student day, APJ Abdul Kalam उस डे मनाया जाता है। और सोलह, ये देखिए सोलह अक्टूबर की बात किया जाए तो सोलह अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे मनाया जाता है। और चौबीस अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट में ये देखिए इकतीस को मनाया जाता है, इकतीस अक्टूबर को इंदिरा गांधी डेथ एनिवर्सरी मनाया जाता है। नेक्स्ट में बात करेंगे, देखिए नवंबर में आएंगे तो नवंबर में सात नवंबर को देखिए नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे मनाया जाता है। तो इसमें नेशनल कैंसर, जो कैंसर से रिलेटेड पेशेंट होते हैं या फिर कैंसर से रोकथाम के लिए या फिर प्रिवेंशन के लिए चीज़ें अवेयर की जाती हैं कि ये चीज़ यूज ना करें, ये इन चीज़ों से दूर रहें तो कैंसर नहीं होगा। तो ये चीज़ cancer, national cancer awareness day मनाया जाता है सेवन्थ नवंबर को। और नवंबर में बात करेंगे कि ग्यारह नवंबर को तो नेशनल एजुकेशन डे मनाया जाता है। और नवंबर की बात करेंगे तो बारह नवंबर को नेशनल बर्ड डे मनाया जाता है। अगर नवंबर की बात करेंगे तो चौदह नवंबर को चिल्ड्रंस डे जो कि इम्पोर्टेंट है। वर्ल्ड डायबिटीज़ डे भी इसी दिन को मनाया जाता है, किस दिन? चौदह नवंबर को। नेक्स्ट में बात करेंगे कि अगर यहाँ पे देख लीजिए, अगर से यहाँ पे बात करिए, अगर दिसंबर की बात करेंगे तो दिसंबर में देखिए यहाँ पे फर्स्ट दिसंबर को तो ये मनाया जाता है वर्ल्ड एड्स डे, ये भी इम्पोर्टेंट है, इसको देखिएगा दिसंबर में। और सेकंड दिसंबर की बात करेंगे तो वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे, अगर फाइव दिसंबर दिसंबर की बात करेंगे तो वर्ल्ड सॉइल डे, ये भी इम्पोर्टेंट है। अगर दिसंबर की बात करेंगे तो ये देखिए दस दिसंबर को इंटरनेशनल ह्यूमन राइट डे, ये भी देख लीजिएगा।
और 14 दिसंबर को बात करेंगे तो वर्ल्ड एनर्जी डे। अगर 24 दिसंबर की बात करेंगे तो नेशनल कंज्यूमर राइट डे। अगर 25 दिसंबर की बात करेंगे तो गुड अवेयरनेस डे इंपॉर्टेंट है। तो इतना सब चीज़ें कर लिए। नेक्स्ट वीडियो में आप कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं ही बता देता हूँ, फिजिक्स में हम लोग करेंगे, फिजिक्स में फिजिक्स में हम लोग करेंगे वर्क करेंगे, वर्क वर्क कर लेंगे, energy, work energy and power, ये तीन टॉपिक करेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में फिजिक्स में। या फिर आप इंग्लिश बोलेंगे, काफ़ी स्टूडेंट कह रहे हैं इंग्लिश करा दीजिए, तो इंग्लिश भी करा सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि फिजिक्स की वीडियो देखनी है नेक्स्ट वीडियो कि आपकी इंग्लिश में देखनी है, तो ये चीज़ें हो जाएंगी। देखिए कोई चीज़ छूटेगा नहीं, तो सभी चीज़ें करा दी जाएंगी इस चैनल पे। लेकिन आप कमेंट करने के पहले आप तो बोलते हैं कि ये वीडियो करा दीजिए, वो वीडियो, ठीक है करा दिया जाएगा, लेकिन आपका भी कुछ बनता है ना कि आपको हर चीज़ें फ्री में प्रोवाइड की जा रही हैं इस चैनल पे और एक्यूरेट प्रोवाइड की जा रही हैं। इतना अच्छा Nursing फील्ड में कोई चैनल मिलेगा नहीं यूट्यूब पे, आप खोज लीजिए और वीडियो का कंपैरिजन कर लीजिए कौन बेस्ट पढ़ा रहा, तो कोई नहीं मिलेगा, मैं देख चुका हूँ। तो physics, chemistry, biology, nursing aptitude हो गया, जीके हो गया और इंग्लिश टोटल इस चैनल पे कराई जा रही है। प्लेलिस्ट में जाके वीडियो रिवाइज करें, डेली का डेली टारगेट प्रोवाइड किया जाता है। कौन सी वीडियो देख के अगर पहली बार देख रहे हैं तो आप एक पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, उसमें हर चीज़ें बताई गई हैं। एक वीडियो देखिए और आइडिया लग जाएगा कितनी वीडियो रिवाइज करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी। अब डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ पे मिलता है ये भी काफ़ी स्टूडेंट को स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ होता है, तो चलिए अभी बता ही देंगे। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा कौन सा टॉपिक देखना है, लेकिन हाँ वीडियो आपको शेयर ज़रूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज आएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जुड़ेंगे, चैनल ग्रो करेगा, अच्छी अच्छी वीडियो तभी आ पाएंगे भाई। ये चीज़ है, क्योंकि मेहनत की जाएगी तो ऐसे नहीं कि एक स्टूडेंट के लिए मैं मेहनत करूंगा, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जब आएंगे चैनल पे जुड़ेंगे और वीडियो को आप शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जो 2024 में तैयारी कर रहे हैं और जो भी स्टूडेंट का सिलेक्शन होना चाहिए तो इस चैनल के थ्रू ज़रूर होना चाहिए। इस चैनल के ऐसा कोई स्टूडेंट का सिलेक्शन नहीं होना चाहिए विदाउट NEET. NEET के स्टूडेंट अगर तैयारी करते हैं तब भी वो आएंगे लास्ट में Nursing एप्टीट्यूड तो देखेंगे ही ना चैनल पर, तो सभी आएंगे। तो तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिजिक्स करेंगे या फिर इंग्लिश करेंगे, चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं, आप कितना शेयर करते हैं वीडियो तो उसी के अकॉर्डिंग आप खुद देख लीजिए, व्यूज़ के अकॉर्डिंग कितनी चलती है उसी के अकॉर्डिंग वीडियो अपलोड की जाएंगी। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं और आप लोग ये सभी डेट देख लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जीके का हर एक कवर कर लेंगे पॉइंट, तो जीके से भी कोई क्वेश्चन नहीं गलत होगा, Nursing एप्टीट्यूड से कोई क्वेश्चन नहीं गलत होगा। पिछली बार की मैं कराया था जीके का, लगभग 10-12 क्वेश्चन वहीं से फंस गए थे, तो जो स्टूडेंट दिए होंगे वो आइडिया लगा होगा।
तो आप प्रीवियस वीडियो, तो प्रीवियस वीडियो बगैर कुछ नहीं होगा। प्रीवियस वीडियो अगर जो स्टूडेंट सोच रहे हैं नहीं करेंगे तो फिर मेरे चैनल के थ्रू ना तैयारी करें, वो दूसरे चैनल के थ्रू तैयारी करें अगर प्रीवियस वीडियो नहीं देखनी है, क्योंकि प्रीवियस वीडियो में दम है भाई और वो सब क्वेश्चन वही पूछे जाएंगे, कोई उससे बाहर क्वेश्चन पूछा नहीं जाएगा। तो चलिए जो स्टूडेंट कर रहे हैं वो चीज़ आप समझ रहे होंगे, समझ में चीज़ें आ ही रही होंगी। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और बेस्ट वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे।
देखिए ये मेरे चैनल का लोगो है, आप यूट्यूब पे seat in NEET channel search करिए। देखिए यहाँ पे मेरे चैनल पे आएंगे, ये मेरे चैनल का आपको इस पे लोगो पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ आपको मेरे चैनल का फ्रंट कवर ये दिख जाएगा। फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे देखिए मेरे चैनल पे 1600 वीडियो अपलोड है, 1700 वीडियो हो गई, वीडियो अपलोड 1700 हो गई। और वीडियो आपको रिवाइज कितना करना है, 700 वीडियो समथिंग में करना है। अभी से लगेगा कि कितना वीडियो है, कैसे कर पाएंगे, तो अभी कर लेंगे, बाद में कुछ नहीं कर पाएंगे। तो काफ़ी स्टूडेंट अच्छा कर भी रहे हैं। देखिए यहाँ पे आप वीडियो सेक्शन पे जाइए, यहाँ पे प्लेलिस्ट और यहाँ पे लाइव, तीन जगह से वीडियो रिवाइज करना है। अगर आपको एक जगह से करना है तो आप प्लेलिस्ट फॉलो करें, और लाइव में तो 8-10 वीडियो हैं, ये तो आप देख ही लेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा 5-6 वीडियो मिल जाएंगी लाइव में। तो यहाँ प्लेलिस्ट में जाइए, सभी वीडियो रिवाइज करिए और वीडियो सेक्शन में आइए, आपको दिखाते हैं। ये देखिए वीडियो सेक्शन में जाएंगे, लगभग 10-15 दिन पहले मैंने मेहनत किया था, एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें सब कुछ चीज़ें चैनल के बारे में बताया था कि आप कैसे इस चैनल के थ्रू प्रिपरेशन कर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे, आपको वो वीडियो यहाँ पे मिलेगी। ये देखिए नीचे स्क्रॉल करिए, ये, ये देखिए ये वीडियो है। आप seat in NEET channel BSc nursing video 2024 seat in NEET YouTube channel, ये 28 मिनट की वीडियो है। ये वीडियो देखिए, एक पीडीएफ मिल जाएगा, उस पीडीएफ में प्लेलिस्ट वाइज कैसे वीडियो रिवाइज करनी है वो देख लेंगे। चलिए इसी वीडियो में, किसी भी वीडियो में आप मेरे चैनल पे कोई भी वीडियो आप खोलते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन वीडियो आप यहाँ स्क्रीन पे देखते हैं, फिर उसके नीचे ये टाइटल लिखा रहता है, उसी के जस्ट नीचे ये तो मोर का ऑप्शन दिखता है आपका ना, तो एम ओ आर ई, इसी पे आप क्लिक करेंगे। देखिए यह ये पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है, ये पूरा जो आपको दिख रहा है यहीं पे लिंक प्रोवाइड करता हूँ मैं। देखिए जैसे यहाँ देखिए ये एक लिंक देखिए, ये व्हाट्सअप का लिंक, टेलीग्राम का लिंक आपको यहाँ मिल जाती है। तो इसी प्रकार आप यहाँ से एक मैं वीडियो की लिंक प्रोवाइड कर दूंगा इसी वीडियो का। ये वीडियो आप जाके देखिए और हर एक वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक किया करिए। अगर कोई क्वेश्चन में करेक्शन हो जाती है पढ़ाते समय, कोई मान लीजिए छोटी सी मिस्टेक हो जाती है, तो मैं इसके यहाँ पे मैं उसका एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो आप अगर किसी भी वीडियो में कोई करेक्शन होता है तो यहाँ पे एक्सप्लेन आपको मिल जाएगा और यहाँ पे वीडियो की लिंक भी मिल जाती है, तो आप लोग वो सब देखा करिए।